हेलो एवरीवन, Meena ki rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Kamal kakadi और आलू की सब्ज़ी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और लाइक कर लाइक कीजिए और बेल आइकन बजाना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को SHARE कीजिए। और इस Kamal kakadi में न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत होती है, बहुत ही ज़्यादा। आप इस रेसिपी को घर पर एक बार ट्राई ज़रूर करें। चलो हम बनाते हैं। यहाँ पर मैंने तीन छोटी-छोटी Kamal kakadi ली हुई हैं। इनको अच्छी तरह से मैंने वॉश कर लिया है। अब हम इनको पीलर की सहायता से इनको छील लेंगे।
इनका निशाना अचूक है और रफ्तार ऐसी कि पलक झपकते ही टारगेट तबाह
देखिए, अब हमने इन दोनों तरफ से इनके काट दिए छोर
किया जाता है। और पांच
और इनको इन छील लेंगे।
ये
इस तरीके से हम इन सारी कमल ककड़ियों को छीलेंगे।
भारतीय सैनिकों का दूसरा हथियार है रॉकेट लॉन्चर। ये एक किलोमीटर से ज्यादा दूरी तक हमला करने की जबरदस्त
देखिए,
जो चार तरह के घातक रॉकेट्स फायर करते हैं।
हमने इस तरीके से छील लिया है। बिल्कुल आप किसी भी सहायता से छील सकते हैं।
चौबीस
और इनको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में गोल-गोल राउंड में पीस करेंगे।
और ये मीडियम मशीन गन दो किलोमीटर से ज्यादा दूरी तक निशाना लगा सकती है। ये हथियार ही नहीं, निगरानी के लिए इन सैनिकों के पास स्वदेशी टेक्नोलॉजी खबर दिए बिना उन पर
हमने इस तरीके से पीस कर लिए हैं Kamal kakadi के। आप इनको चाहे छोटा या बड़ा अपने हिसाब से कर सकते हैं।
इस महीने की शुरुआत यानी एक दिसंबर को भारतीय सेना ने पाकिस्तान के आतंकियों की घुसपैठ को नाकाम कर दिया था और तब वहां पर मेड इन पाकिस्तान।
और इनमें नेचुरल वैल्यू बहुत होती है।
अगर इसके बाद भी कोई आतंकवादी भारत की सीमा में घुस जाए
यह बहुत ही हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होती है।
तो उन्हें खत्म कर देते हैं।
हमने ये कमल ककड़ियाँ सारी यहाँ पर काट कर, धोकर, वॉश करके इनमें से सारा पानी निकाल दिया है। अब इसी तरह हम दो potatoes ले लिए हैं, उनको भी चॉप्ड कर लिया है।
तिहत्तर वर्षों से
अब हमने यहाँ पर गैस के चूल्हे के ऊपर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दी है। उसके अंदर हम डालेंगे फाइव टेबल स्पून oil.
के बाद पाकिस्तानी इसी रास्ते से आतंकवादियों को भेजकर हर वर्ष भारत
आप यहाँ पर किसी भी मस्टर्ड oil का यूज कर सकते हैं।
पाकिस्तान ही इन आतंकवादियों की मदद करता है। पाकिस्तान के
अब हमने जो Kamal kakadi के पीस किए हुए थे उनको फ्राई करेंगे
इन गांवों में हर
और इनको हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और इन, इनको मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे।
और सीमा पार की गोलाबारी से घायल होकर कई लोग अपने हाथ पैर खो देते हैं।
और इनको चारों तरफ से हिलाते रहना है, चलाते रहना है, नहीं तो ये एक तरफ से सिक जाएंगी, पक जाएंगी, दूसरी तरफ से ये कच्ची रह रह भी सकती हैं। इसीलिए उनको चलाते और घुमाते रहना है।
ड्रोन निकाल रहे थे।
शनि होगा तो वही पढ़ा और उसके साथ
ये देखिए, इस तरीके से हम हिलाते रहेंगे और देखते रहेंगे। हमारी Kamal kakadi अब भुन चुकी है, अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे।
लेकिन आतंकवाद के खिलाफ ये महायुद्ध आपकी मदद के बिना पूरा नहीं होगा।
ये हमने निकाल लिए, देखो हमने इस तरीके का गोल्डन ब्राउन कर लिया है।
का साथ देने के बजाय
अब उसी तेल में हम आलूओं को भी फ्राई करेंगे और इनको भी सारी बारी बारी से सारे आलूओं को हम फ्राई कर लेंगे।
और अब आज का सवाल,
इनको भी हम गोल्डन ब्राउन हल्का होने तक भून पकाएँगे। देखिए अब इनको भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। हम सारे आलू हमने यहाँ पर फ्राई कर लिए हैं।
आप अपने पूरे परिवार आपको इस सवाल का सही।
अब उसी कढ़ाई वाले तेल में अगर तेल ज़्यादा है तो उसमें से निकाल लें, नहीं तो उसी में हम छौंक लगाएँगे। अब हमने यहाँ पर हाफ टेबल स्पून जीरा डाला है, टू पिंच हींग। अब यहाँ पर हम ड्राई डालेंगे, two red chilli dry, three long, एक इंच का cinnamon roll और यहाँ पर फोर ग्रीन चिली चॉप्ड और one table spoon garlic ginger का पेस्ट, ये सब हम डालेंगे। अब इसमें हमने एक प्याज पीस लिया है, उसका पेस्ट बना लिया है, हल्का दरदरा पीसेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे। हमने यहाँ पर प्याज का पेस्ट बनाया हुआ है, आपके पास में रेडीमेड हो तो वहाँ वो भी यूज कर सकते हैं। और इस प्याज के पेस्ट को हम भूनते रहेंगे और इसको पर चलाते रहेंगे चारों तरफ से, नहीं तो ये कहीं से भी चिपक सकता है। यह हमारा प्याज का पेस्ट भुनकर तैयार हो गया है। हमने यहाँ पर वन टमाटो लिया था, उसकी प्यूरी बना ली है और उसको उसके अंदर डाल दिया। आप यहाँ पर रेडीमेड टमाटर प्यूरी भी यूज कर सकते हैं या घर पर बनाकर पेस्ट डाल सकते हैं। और इसको हम मसाले को भून लेंगे। अब हमने यहाँ पर हाफ कप दही लिया हुआ है, घर का जमा हुआ। आप चाहो तो डालें, नहीं तो स्किप कर दें। अब हम थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पर दही डालेंगे। एक साथ डालेंगे तो नहीं फटने का डर रहेगा, इसीलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके लो फ्लेम पर डालते रहेंगे एक साथ। अब हमने यहाँ पर दही डाल दिया है और उसको चारों तरफ से घुमाते रहेंगे और इसमें उबाल आने तक चलाते रहेंगे। अब इसमें उबाली आ गई है। अब हम इसके अंदर सारे मसाले डालेंगे। Half table spoon red chilli powder, half table spoon Haldi powder, one table spoon dhaniya powder, स्वाद अनुसार नमक। इन मसालों को अच्छी तरह से हम भून लेंगे।
और इनको हम चलाते रहेंगे ताकि यह दही फटे नहीं और मसाले भी अच्छे से भुन जाएँ और मसाले जले नहीं। और इसका कलर भी बहुत अच्छा आया हुआ है। ये देखिए, यहाँ पर हमारा मसाला भुनकर तैयार हो चुका है और इसे साइड से हम तेल भी छूट रहा है। देखिए इस तरीके से। अब हम इसमें डालेंगे पानी। आप यहाँ पर गाढ़ा या पतला ग्रेवी कर सकते हैं। अब पानी, अब इसमें हम वो उबाली आने तक वेट करेंगे और इसको प्लेट की सहायता से ढक देंगे। अब हम देखेंगे कि हमारी ग्रेवी में उबाली आ चुकी है। अब हम जो हमने Kamal kakadi और आलू फ्राई किए थे उनको डाल देंगे और इनको मिक्स कर देंगे अच्छे से। और फिर से हम तीन से पाँच मिनट के लिए इनको ढककर रख देंगे। यह हमने ढककर रख दिया है। तीन से पाँच मिनट हम वेट करेंगे। देखिए, अब हमारी सब्ज़ी ऑलरेडी बन चुकी है, पक चुकी है। ये देखो, इस तरीके से हमने गाढ़ा या पतला हमने अपनी इच्छा अनुसार बनाया हुआ है। आप यहाँ पर अपनी इच्छा अनुसार गाढ़ा या पतला बना सकते हैं। अब यहाँ पर हम डालेंगे हाफ कप कोरिएंडर लीव्स और इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे।
दीदी के भाषण को बड़े गौर से सुनिए। न हिंदू पॉलिटिक्स, न मुसलमान पॉलिटिक्स, आज दीदी ने ईसाई पॉलिटिक्स का भी रास्ता चुन लिया।
और यहाँ पर डालेंगे एक चौथाई टेबल स्पून ब्लैक पेपर
यानी क्रिसमस को नेशनल हॉलिडे घोषित क्यों नहीं करती सरकार?
और अच्छे से चला देंगे और मिक्स कर देंगे। यहाँ पर हमारी सब्जी मिक्स बन चुकी है, एकदम सब्जी हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम एक बाउल लेंगे, बाउल के अंदर हम सर्व करेंगे। यह देखिए, हमने बाउल में, बाउल के अंदर सर्व कर लिया है। आई होप मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Bye bye, thank you.